लाइपोमा का ट्रीटमेंट क्या है सर? सुनील जी, लाइपोमा जो है वो एक्सेस फैट एक्यूमुलेशन के कारण होता है। एडिपोज टिश्यूज जो है वो लाइपोमा में कन्वर्ट होते हैं, बीनीथ दी स्किन होते हैं, थ्रू आउट दी बॉडी हो सकते हैं और ये पेनफुल नहीं होते हैं। इसमें आपको फैट फ्री डाइट लेना होगा, यानी घी तेल चिकनाई वाली चीज़ें आपको अवॉइड करनी होंगी और ख़ास करके मिल्क मिल्क प्रोडक्ट्स भी आपको अवॉइड करने होंगे, जिससे कि आपका लाइपोमा में धीरे धीरे रिडक्शन होगा, क्योंकि ये डेवलप भी धीरे धीरे ही होता है। यस, स्कैल्प सोरियासिस में मेथी दाने का कोई उपयोग है क्या? आ, आप नीम पेस्ट के साथ में मेथी दाना साथ में मिक्स करके इसका प्रयोग कर सकते हैं, उपयोग कर सकते हैं। डायरेक्ट मेथी दाना जो है वो डायरेक्ट इम्पैक्ट नहीं देता है, पर यस, अगर आप दिन में दो बार मेथी का पानी पी रहे हैं, मेथी पाउडर का मिक्स करके, तो वो आपके जो स्किन इन्फेक्शंस को कम करने की जो क्षमता रखता है, उसके माध्यम से इसमें काफ़ी आराम होगा। मुकेश जी का क्वेश्चन है, अल्सरेटिव कोलाइटिस में स्टूल्स में ब्लड आता है, उसमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो जो इंटेस्टाइन का इन्फ्लेमेशन है और अल्सर्स है उसका ट्रीटमेंट करना होगा, और ये इसके लिए काफ़ी उपयोगी ट्रीटमेंट है जब हम बटर मिल्क का एनीमा देते हैं, छाछ का एनीमा जब इस्तेमाल करते हैं तो अल्सरेटिव कोलाइटिस में काफ़ी लाभ होता है। और इसमें आपको ध्यान ये रखना है कि मिर्च मसाले वाली चीज़ें आपको नहीं लेनी है, क्योंकि मिर्च मसाले वाले जो जो सामग्री आप उपयोग करेंगे इससे पेट में जलन होगी और अल्सर्स भी बढ़ेंगे और इन्फ्लेमेशन भी कम नहीं होगा। तो कोशिश करें कि आप बिना मिर्च मसाले वाले खाना लें, कंज्यूम करें, और जहाँ तक हो सके कि जूसेस में आपके लिए पाइनएप्पल जूस काफ़ी उपयोगी रहेगा, उसका इस्तेमाल करें। पर बटर मिल्क एनीमा अगर आप लेते हैं तो वो काफ़ी लाभदायक रहेगा। अ, संतोष जी का क्वेश्चन है, सर मेरे को गैस बनता है और पेट साफ नहीं होता है, क्या करें, उपाय बताइए सर। सर इसके लिए बहुत ही आसान उपाय है। अगर आप आ, ग्रीन जूस, जिसको हम डिटॉक्स ड्रिंक कहते हैं, उसका इस्तेमाल करते हैं, और उसका रेसिपी भी हमारे चैनल पर अवेलेबल है ग्रीन जूस का, आ, उसका उपयोग अगर आप करते हैं तो मैं समझता हूं कि आपका जो गैस का प्रॉब्लम है और जो पेट साफ नहीं हो रहा है, ये ग्रीन जूस लेने से, दो ग्लास ग्रीन जूस लेने से काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगा। पर इसका प्रयोग आपको कम से कम एक से दो हफ्ते करने होगा। How we can cure slip disc problem and back pain. सबसे इंपॉर्टेंट है बैक पेन, जो पेनफुल कंडीशन है उसमें आराम मिलना, और जो कंप्रेशन हो रहा है because of disc compression, मतलब नस नस का जो कंप्रेशन हो रहा है डिस्क के प्रोट्रूजन के कारण, जब डिस्क प्रोलैप्स होता है और नस कंप्रेस होता है तो ये स्लिप डिस्क में रिजल्ट करता है, और जिसके कारण से साइटिका का प्रॉब्लम भी होता है, जिससे पूरे पैर में झुनझुनी होती है। तो रूट कॉज इसका आइडेंटिफाई करना होगा। अगर लॉन्ग सिटिंग करते हैं तो उसको अवॉइड करना होगा, और ऑयल कंप्रेस का जो ट्रीटमेंट है वो बैक पेन के लिए काफ़ी उपयोगी है। इसमें आपका पेन रिडक्शन काफ़ी हद तक हो जाता है। और ध्यान रखें कि फॉरवर्ड बेंडिंग अवॉइड करनी होगी और बैकवर्ड बेंडिंग के आसनास आप कर सकते हैं, जैसे भुजंग आसन आप कर सकते हैं, अर्धशलभ आसन कर सकते हैं। ये बैकवर्ड बेंडिंग वाले जो आसनास हैं वो आपको काफ़ी हेल्प करेंगे बजाय फॉरवर्ड बेंडिंग के। तो आप फॉरवर्ड बेंडिंग अवॉइड करें। और पेन को रिड्यूस करने के लिए सौंठ पाउडर और शहद का इस्तेमाल करें, ड्राई जिंजर पाउडर, और जिंजर के ऊपर भी एक वीडियो लास्ट वीक ही बनाया था, तो वो आप देखेंगे तो उसमें आपको काफ़ी लाभ उसके पता चलेंगे, और साथ ही साथ उसका इस्तेमाल करेंगे तो ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। मुझे अचानक ब्रोंकियल अस्थमा ट्रिगर होता है, क्या कुछ इमरजेंसी ट्रीटमेंट है सर? जी हाँ, अगर आपको एकदम से अस्थमा ट्रिगर कर गया और ब्रेथलेसनेस हो रहा है, ये होता है चेस्ट के कंजेशन के कारण, जहां पर ब्लड सर्कुलेशन आपका पेरीफेरी में नहीं जा पा रहा है। ऐसी स्थिति में सबसे उपयोगी उपचार जो है वो है अस्थमा बाथ, और ये आप घर पे कर सकते हैं। पर इसका जो एडवांस वर्जन है वो आपको क्या करना है और घर में कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूं। एक बकेट ले लीजिए गर्म पानी की, गर्म उतना हो जितना आप सहन कर सकें, और एक टब छोटा सा प्लास्टिक का या एक तपेला ले लीजिए जिसमें गर्म पानी आप डालें।
दोनों हाथ आपको उसके अंदर डालने हैं और दोनों पैर जो है आपको बकेट के अंदर डालने हैं। पंद्रह मिनट के लिए आपको ये प्रोसीजर करना है, इससे आपको काफ़ी आराम होगा। और साथ ही साथ ध्यान रखें, अंजीर भिगो हुआ, भिगो के आप उसका पानी अगर सुबह को प्रयोग करते हैं तो ये भी चेस्ट कंजेशन रिमूव करने के लिए काफ़ी उपयोगी रहता है। ध्यान रखें, आप अंजीर खा भी सकते हैं, उसको भिगो के खाना है, डायरेक्ट इस्तेमाल नहीं करना है अंजीर का। और थोड़ा सा फॉरवर्ड बैंड करके चेयर ब्रीदिंग करें। चेयर ब्रीदिंग मतलब चेयर को उल्टा रख दें और थोड़ा सा दोनों हाथ उसके ऊपर रख के सर को प्लेस आउट करके और फिर आप ब्रीदिंग करेंगे तो इससे अपर रेस्पिरेटरी मसल्स जो हैं उसमें थोड़ा सा आराम होगा और ब्रीदिंग जो है वो आपका आसान होगा। तो ये आप प्रक्रिया कर सकते हैं। बहुत गैस एसिडिटी बनता है आफ्टर मॉर्निंग बाथरूम। जब तक कुछ नहीं खाते तब तक हाथ और फूट से पसीना निकलता है, अनईजी फील होता है। सर सबसे इम्पॉर्टेंट पहले तो ये है कि आपको गैस और एसिडिटी का ट्रीटमेंट करना होगा और ऐसे में मैं आपको सजेस्ट करूंगा, विस्तार से मैंने गैस और एसिडिटी के ऊपर और कफ के ऊपर त्रिदोष जो हैं, गैस जो है वात रोग, पित्त रोग और कफ रोग, इन तीनों के ऊपर त्रिदोष ट्रीटमेंट क्या करना है, प्राकृतिक चिकित्सा के उपाय क्या क्या हैं त्रिदोष बैलेंस करने के लिए, तीनों दोषों को बैलेंस करने के लिए। ये वीडियो अवेलेबल है यूट्यूब चैनल पर, आप सर्च करेंगे वात पित्त कफ तो उससे मिल जाएगा विथ डॉक्टर गुलाब। तो आप वो पूरा वीडियो देखिए, उसमें जो भी चीज़ें गैस बनाती हैं और एसिडिटी क्रिएट करती हैं उनको आपको बंद करना होगा, क्योंकि वो बंद करेंगे तो ही आपको लाभ होगा। ऐसे में गिलोय का पानी या गिलोय वाटर जो है वो काफ़ी इफ़ेक्टिव है, या गिलोय का सूप भी बना के पी सकते हैं, आ, वो आप कंज्यूम करें, उससे प्लेटलेट्स जो हैं नॉर्मल होंगे। आ, पेट में हमेशा ब्लोटिंग होती है, प्रॉब्लम रहती है। सुनील जी, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप भी एक बार जो तीनों दोष बैलेंस करने का जो वीडियो है वो आप देखें, उसमें विस्तार से पूरी जानकारी मिलेगी। पर ब्लोटिंग के लिए सबसे इफ़ेक्टिव जो औषधि है वो है सौंठ पाउडर। तो सौंठ पाउडर को आप एक गिलास पानी में आधा चम्मच सौंठ पाउडर मिक्स करके और थोड़ा सा शहद मिला के अच्छे से मिक्स करके वो आप खाली पेट पिएंगे तो उससे ब्लोटिंग का प्रॉब्लम ठीक रहेगा। आप अपनी स्वस्थ दिनचर्या के साथ रहकर अपने शरीर को आनंदित रखें, स्वास्थ्यमय रखें और बीमारियों से मुक्त रहें। बिना दवा तंदुरुस्ती हासिल करें।